आज किसी ने मुझे कहा कि बहुत intellectuals जो अगर तला में रहते हैं, जो विद्वान लोग हैं, जो बड़े घर में रहते हैं, बड़े intellectuals अपने आपको बोलते हैं, अगर तला में रहते हैं, उनको पसंद नहीं है कि तिप्रा मौथा का बात, constitutional solution का, हमारा अधिकार का बात के बारे हम लोग क्यों बात कर रहे हैं, उनको लग रहा है कि उनको oppose करना चाहिए, मैं अपने तिप्रासा लोगों को एक ही बात बोलना चाहता हूँ, यही रखम के लोग, जो intellectuals थे, जो विद्वान थे, जो lawyers थे, जो अगर तला में रहते थे, 1980 में जब हमें TTA, ADC मिला था, तो यही लोगों ने कहा था कि तुप्रा के जन जातियों को ADC नहीं मिलना चाहिए, यह लोग हमेशा इनको थोड़ा सा प्रॉब्लम रहेगा, जब तक हम, हम अपने लोगों के बारे कुछ अधिकार के बारे डिमांड करें, जिस दिन हमने समाज के बारे, अपने दौफा के बारे कुछ डिमांड करते हैं और गर्मेंट सुनता है, तो इन लोगों को बहुत प्रॉब्लम होता है, ऐसा क्यों है, क्योंकि यह लोग चाहते नहीं है कि हमारा नेक्स जेनरेशन आगे बड़े, यह लोग नहीं चाहते कि हमारा नेक्स सुविधा मिलता है, बच्चा भी स्कूल जाता है और आपके पास भी नौकरी है, यह लोग चाहते नहीं है कि हमारा जो जमीन है, उसमें हमारा अधिकार जो पट्टा है, जो हमारा जमीन हमारा हानी पुसा का है, वो हमारे नाम में हो, यह लोग नहीं चाहते है कि हम लोग आगे बढ़े तो यही लोग हैं जिनका कुछ प्राब्लम रहता है क्योंकि यह लोग नहीं चाहते कि आने वाले दिन में हम लोग आगे बढ़े लेकिन आप लोग चिंता मत करो तीप्रा मौथा गशेवर्मेंट में बेठेगा नहीं तीप्रा मौथा जब तक हम लोगों को अपना अधिकार नहीं मिलता है, हम लोग कोई पोस्ट में नहीं बैठेंगे, जो गलती IPFT ने किया, वो गलती हम लोग नहीं करेंगे, हम लोग प्रेशर रखेंगे, और अपने दौफा को, अपने लोगों को अधिकार नहीं जाएंगे, बेलाइन नहीं हम बाए,